श्री राधे राधे। भक्तों, Teevra Lalsa जिसके हृदय में उत्पन्न हो जाए वो समझ लो अब उपलब्धि के निकट पहुंच गया है। Teevra Lalsa होनी चाहिए, हल्की फुल्की लालसा से काम नहीं चलता है, उसमें समय बहुत लगता है। Teevra Lalsa यदि उत्पन्न हो गई तो बहुत निकट आप पहुंच गए हैं, और फिर तो ठाकुर जी ही इंतजाम करते हैं आगे का। आप लोग श्रवण कर रहे थे Khaki Baba की चरितावली, उस उनके बचपन की बात मैं आपको सुना रहा था कि उन्होंने खेलना छोड़ दिया, खाना पीना भी छोड़ दिया, बस एक ही बात कहते थे, मुझे हनुमान जी का दर्शन कोई करा दो। और उन्हीं दिनों की बात है, सेरिया गांव के एक प्रसिद्ध संत थे, उनको भी Khaki Baba ही कहा जाता है। Khaki Baba अर्थात भस्म लेप करते थे, शरीर में खाक राख लपेटते थे, इसलिए उनको Khaki Baba कहा जाता था। उनके शिष्य मैरीटार गांव में ही रहते थे, तो इनके बारे में प्रसिद्ध था कि इन्हें हनुमत सिद्धि प्राप्त है। लगनशील बालक जो पवहारी मिश्र थे, जो बाद में Khaki Baba बनते हैं, अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए नित्य इनके पास जाने लगे। अभी सप्ताह भर ही नहीं हुआ था कि महाराज बालक पवहारी मिश्र ने अपनी लालसा उनके सम्मुख प्रकट कर दी और कह दिया कि मुझे हनुमान जी का दर्शन करा दीजिए। और प्रार्थना सुन करके और Teevra Lalsa देख करके महात्मा जी को बहुत प्रसन्नता हुई। उन्हें उस बालक के प्रति उसकी अद्भुत लीलाओं के कारण यूं ही आकर्षण था, और वैष्णव वेश देख करके आकर्षण और भी प्रबल हो गया, और उनके मन में बालक को हनुमत सिद्धि प्रदान करने का भाव जाग गया। उन्होंने तुरंत स्थान का चयन किया और ये स्थान बालक अर्थात जो आगे चल के Khaki Baba बनेंगे, अभी पवहारी मिश्र थे, उनका अपना ही बगीचा था। महात्मा Khaki Baba के शिष्य ने स्वयं ही अनुष्ठान के लिए सारी वस्तुओं की व्यवस्था की। मंत्र एवं नियमों को बताकर सावधानी पूर्वक साधना के लिए बगीचे में एक आसन पर बैठाकर स्वयं रक्षक रूप में बैठकर उनसे साधना करवाने लगे। बिना किसी विघ्न बाधा के अनुष्ठान चलने लगा।
लगभग पंद्रह दिन ही बीते होंगे, अभी अनुष्ठान की अवधि पूरी नहीं हुई थी। सोलहवें दिन ब्राह्म मुहूर्त में बालक को सिंह के समान आकार का एक बंदर दिखाई दिया। महाराज वे हनुमान जी ही थे। बालक का हृदय आनंद विभोर हो उठा। बड़े आदर के साथ उन्होंने हनुमान जी की पूजा की। हनुमान जी ने प्रसन्न होकर के उनसे कहा, मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ, वर मांगो। बालक ने बड़े सरल भाव से कहा, आप मुझे अपने से कभी विलग न करें। तो हनुमान जी ने कहा, मुझसे विलग तो तुम पहले भी नहीं थे, उसी कारण अनुष्ठान की अवधि पूर्ण होने के पहले ही आ पहुंचा हूं, अतः कुछ बार मांगो। इस पर उन्होंने जवाब दिया, मुझे रघुनाथ जी से मिला दीजिए, बस यही चाहता हूँ, मुझे रघुनाथ जी से मिला दीजिए। हनुमान जी उनकी अभिलाषा सुन करके बहुत प्रसन्न हुए और प्रसन्नता में वे अत्यंत विशाल हो गए। उस समय उनकी छटा अत्यंत निराली थी, अंग अंग से प्रकाश की किरणें फूट रही थी। उन्होंने कहा, तुम अपना कर्म करते जाओ, समय आने पर तुम्हारी अभिलाषाएं अपने आप पूर्ण हो जाएंगी और जब तुम्हें मेरी आवश्यकता पड़ेगी तो मैं तुरंत आ जाऊंगा, अपने आप आ जाऊंगा। तुम्हें भरोसा दिलाने के लिए मैंने साक्षात दर्शन दिया है। तब महाराज पवहारी मिश्र कुछ और पूछना ही चाहते थे कि वानर रूप हनुमान जी अंतर्धान हो गए और तब ये बालक रात दिन आनंद विभोर रहने लगे। उन्हें इतनी छोटी उम्र में ही हनुमत सिद्धि प्राप्त हो जाने पर लोग आश्चर्यचकित रह गए। सभी इनको हनुमान जी से अभिन्न मानकर प्रणाम करने लगे। उस समय मैरीटार में श्री Khaki Baba का पैतृक हनुमान जी का मंदिर था। उसमें श्री संत कुमार दास जी पुजारी थे। वे सवा लखिया बाबा के रूप में प्रसिद्ध थे। बालक श्री Khaki Baba अर्थात जो अभी बालक हैं, बाद में चलें चल के बनेंगे Khaki Baba, अभी तो पवहारी मिश्र हैं।
इनको वो काफ़ी मानते थे सौ लखिया बाबा जो थे, वे उन्हें हनुमान जी ही कहा करते थे। तो सवा लखिया बाबा उन्हें हमेशा ram naam ki mahima सुनाया करते थे। उनके अनुसार राम नाम को सदा स्मरण करते रहने से मुक्ति मिल जाती है। उनकी बात सुन करके मुस्कुराते थे, क्योंकि इनके मन में भक्ति का भाव था, मुक्ति का नहीं था। बालक पवहारी मिश्र के अंदर भक्ति का भाव था, मुक्ति का नहीं, इसलिए मुस्कुरा देते थे। हनुमत साक्षात्कार के बाद से ही महाराज के विधि देख नयन भरे राम लखन अरुषे, ये भावना दृढ़ होती गई। आठों पर चित्त में एक नशा के समान छाई रहती थी भावना, कैसे राम लक्ष्मण जानकी का दर्शन मिले। तब फिर अपने पैतृक मंदिर में ही बैठकर भजन किया करते थे। भावना थी कि इस मंदिर में प्राचीन काल से ही एक से एक पहुंचे हुए महात्मा संत रहते आए हैं। उन संतों के भजन से स्थल अत्यंत पवित्र हो चुका है। और महाराज उस मंदिर में हनुमान जी की एक मिट्टी की प्रतिमा थी। प्रत्येक सौ वर्ष बाद उसका कलेवर बदल दिया जाता था। हनुमान जी की पूजा अर्चना के लिए पहले से ही वहाँ भजनानंदी महात्माओं के रहने की परंपरा थी। श्री संत कुमार दास जी के पहले श्री दीनदयाल दास और उनके पहले श्री विदेशी गोसाई जो बढ़ई जाति के थे, उनसे भी पहले श्री वर्णी गोसाई नामक अच्छे अच्छे भजनानंदी महात्मा पुजारी के रूप में वहाँ रह चुके थे। अतः भजन ध्यान के लिए इससे अधिक पवित्र स्थल और कौन हो सकता था। इस तरह भजन ध्यान में बहुत आनंद से दिन बीतने लगे, लेकिन सब कुछ होने पर भी वो बेचैन थे। हनुमान जी द्वारा कार्य करते रहने की बात ऐसी थी कि उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था, और कर्म की सही दिशा बताने वाले सदगुरु की खोज करने लगे। बिना गुरु के दिशा निर्देश से यह काम कठिन था।
बिन गुरु ज्ञान कहाँ मैं पाऊँ। बस इसी उलझन में भटक रहे थे। दिन रात भजन में लीन रह करके भी गुरु के लिए छटपटा रहे थे। भक्तों, ये एक बहुत अच्छी स्थिति होती है साधक की। नहीं तो क्या होता है कि भजन करने से कई लोगों को अहंकार हो जाता है, फिर उनकी प्रगति रुक जाती है। और दिन रात ये भजन करते थे बालक पवहारी मिश्र, लेकिन फिर भी कहते थे मुझे गुरु की उपलब्धि हो जाए तभी मन में शांति होगी, संतोष होगा, चैन पड़ेगी। महाराज, उस समय बालक Khaki Baba अर्थात जो पवहारी मिश्र थे जिनका चरित्र आप सुन रहे हैं, इनकी अवस्था लगभग सात वर्ष की ही थी। वे सभी क्रीड़ाओं से विरक्त बने, नील नीरधर श्याम के दर्शन के लिए छटपटा रहे थे। इसी बीच मैरीटार गांव में एक दिन कथावाचन के लिए वैष्णव आचार्य श्री राधा कृष्ण जी पधारे। उनकी ख्याति बात की बात में चारों ओर फैल गई। उनकी ख्याति सुन करके उनके दर्शन के लिए पवहारी मिश्र जी आए। बालक पवहारी मिश्र एवं उनसे अपनी व्याकुलता कह सुनाई और आचार्य राधा कृष्ण जी से श्री रघुनाथ जी के दर्शन की विधि के बारे में पूछा। महाराज, बालक केवल सात साल के ही थे अभी, तो उन्हें इतनी छोटी सी उम्र के बालक से ऐसे प्रश्न की आशा नहीं थी। जो कथावाचक जी आए थे चकित हो गए कि बच्चा भी सात साल का है, इतनी गहरी बात पूछ रहा। गांव वालों से पूछने पर उन्हें पवहारी मिश्र की अद्भुत लीलाओं का ज्ञान हुआ। इनके असाधारण संस्कार को देखकर आचार्य श्री राधा कृष्ण जी के मन में उन्हें राम भक्ति प्रदान करने की इच्छा बलवती हो उठी और राम भक्ति में निष्ठा देखकर उन्होंने राम मंत्र की दीक्षा दी तथा अपनी परंपरा के अनुसार शंख चक्र की छाप भी प्रदान की। राम मंत्र को सुनते ही महाराज बालक पवहारी मिश्र उसको हृदय में बहुत प्रेम से भाव से धारण किए और आचार्य श्री राधा कृष्ण जी ने उन्हें इस मंत्र को निष्ठापूर्वक जप करने की आज्ञा दी। उनके अनुसार उस मंत्र के जाप से ही श्री रघुनाथ जी का दर्शन हो सकता था।
उन्होंने कहा, इस मंत्र के जाप से रघुनाथ जी का दर्शन हो सकता है, इसलिए लग जाओ इसमें। राम मंत्र के जाप से भगवत दर्शन की इच्छा और भी बलवती हो उठी। अब तो महाराज पवहारी मिश्र बावड़े की तरह से, अर्थात पागल की तरह से भगवान श्री रघुनाथ जी के दर्शन के लिए इधर उधर घूम घूमने लगे। और बिल्कुल लगता था कोई बालक सनक गया है, पगला गया है। और जिस संत महात्मा से भी मिलते उनसे एक ही निवेदन होता, मुझे राम जी से मिला दीजिए, मुझे राम जी से मिला दीजिए। और उनके इस उतावलेपन को देखकर अंत में संतों ने उन्हें अवध जाने की, अर्थात अयोध्या जी जाने की प्रेरणा दी। लेकिन बड़े बूढ़े उनसे कहने लगे, अरे जहाँ भजन है वहीं श्री राम का निवास है, अतः यहाँ भी श्री राम के दर्शन हो सकते हैं, अयोध्या जी जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, यहीं भजन करो, यहीं भगवान का दर्शन मिल सकता है। अब बड़े बूढ़ों की इन बातों का उन पर कोई असर नहीं पड़ रहा था। वे अब अयोध्या की यात्रा करने की बात सोचने लगे और उनकी हालत महाराज दुख के दिन अब बीतत नहीं, बिल्कुल ऐसी हो गई थी। उसी व्याकुलता के बीच एक रात उन्हें तुरंत श्री अवध चल पड़ने की भगवत प्रेरणा हो गई। और उस समय सभी लोग सोए हुए थे। सात वर्ष के बालक पवहारी मिश्र जो आगे चल के वो Khaki Baba बनेंगे जिनकी चरितावली मैं आपको सुना रहा हूँ, पैदल ही अयोध्या की ओर चल पड़े। और उनके शरीर पर पाठशाला जाते समय पहनाए गए आभूषण पड़े थे, क्योंकि माँ आभूषण पहना के पाठशाला भेजती थी। गले में कंठी, ललाट पर तिलक सुशोभित हो रहा था। वस्त्र के नाम पर सिर्फ धोती और कुर्ता शरीर पर था। हृदय में प्रेम की लहरें हिलोरे ले रही थी और मस्तिष्क में श्री रामचरितमानस की सुंदर सुंदर पंक्तियां उमड़ घुमड़ रही थी। महाराज बालक पवहारी मिश्र केवल सात वर्ष के थे और अयोध्यापुरी की तरफ चले जा रहे हैं अकेले।
साथ में कोई व्यक्ति नहीं, पैदल चल रहे हैं। कितना वैराग्य और प्रभु से मिलने की कितनी उत्कंठा थी, कितना मन में प्रेम उमड़ रहा था। मानस का पाठ करते थे तो बहुत कुछ याद हो गया था और मन में घूम रहा उनके। श्री सहित दिनकर वंश भूषण काम बहुत छवि सोहई, नव अम्बुधर वरगात अंबर पीत सुर मन मोहई। मुकुटांग दादि विचित्र भूषण अंग अंगनि प्रति सजे, अम्भोज नयन विशाल उर्भुज धन्य नर निरखंति जे। बार बार मन में ये पाठ चल रहा था उनके, और चारों दिशाओं में घनघोर अंधकार व्याप्त था और उस अंधकार भरी रात्रि में चल रहे थे वो। कोई रोशनी नहीं, चंद्रमा की भी रोशनी नहीं थी, अंधेरा पक्ष था। परंतु वे अपने पैर अबाध गति से बढ़ाते हुए अयोध्या की तरफ चलते आ रहे थे, मानो स्वयं अंधकार को चीर कर प्रकाश की किरणें फैला देना चाहते हो। और तमसो मा ज्योतिर्गमय, ये अपने आप मन में गूंजता था और चलते जाते थे। धीरे धीरे प्रकाश फैलने लगा और उषा बेला आ पहुंची। वे एक गांव से दूसरे गांव होते हुए चले जा रहे थे। सात वर्ष के नन्हे बालक जिस गांव से गुजरते थे उस गांव के सभी लोग उनके प्रति आकर्षित हो जाते थे। महाराज, स्त्रियां इनके रूप को निरख निरख कर उनकी बलैया लेती थी कि बच्चा कितना अद्भुत, कितना सुंदर, कितना भक्ति भाव में भरा हुआ। यदि कोई कुछ खिला देती तो खा लेते और फिर बढ़ जाते आगे, रुकते नहीं थे। उनके तीव्र वैराग्य को देख करके रास्ते के पथिक उन्हें अपनी सवारी पर बैठा लेते और फिर अगली मंजिल पर उन्हें उतार देते। इस तरह कुछ दिन ही बीते थे कि श्री अयोध्या की सीमा प्रारंभ हो गई और दूर से ही घंटा घड़ियाल की ध्वनि मंदिरों की सुनाई पड़ने लगी। और ये ध्वनि सुन करके रह रह करके भावावेश में आ जाते थे वो।
श्री अयोध्या में प्रवेश करके मंदिर मंदिर भगवान की खोज में घूमने लगे। कम वय और तीव्र भगवत भक्ति को देख करके अवधपुरी के संत आपसे अर्थात बालक से स्नेह करने लगे। अंत में श्री रघुनाथ जी के दीवाने बने। महाराज बालक पवहारी मिश्र अवध के प्रसिद्ध संत महात्मा श्री गोमती दास जी के पास पहुंचे। महात्मा श्री गोमती दास उन दिनों हनुमत निवास में रहा करते थे। ये हनुमान जी के परम भक्त एवं उपासक थे। वे हनुमान जी की तरह से श्री राम जी की सेवा करते थे और इनकी उपासना पद्धति अत्यंत ही कर्मशील और भावमयी थी। उन्होंने अपने आश्रम में ही राम नाम की पाठशाला खोल रखी थी। वे दिन रात किसी न किसी प्रकार राम नाम का जप किया करते थे। महात्मा श्री गोमती दास जी महाराज श्री अवध के मधुरोपासक रसिक संतों के बीच श्री मधुर लाल नाम से प्रसिद्ध थे और इनकी मानसी सेवा सदा चलती रहती थी। ऐसे महान संत से जब श्री पवहारी मिश्र जी की भेंट हुई तो उन्होंने इनको गले से लगा लिया, बालक को गले से लगा लिया। और बालक उनकी नियम निष्ठा देख करके चकित हो गए। मन में तरह तरह की भावनाएं तरंग लेने लगी और भाव विभोर रहते थे उनका दर्शन करके। अनेक मंदिरों में दर्शन करने के लिए भी जाते थे और अनेक मंदिरों में दर्शन करते करते फिर महात्मा पवहारी जी के स्थान पर भी पहुंचे, जिनके आशीर्वाद से जन्म हुआ था इनका। और वहाँ भी इनके नियम की तत्परता और नाम की प्रधानता देखने को मिली। ये सब देखते देखते बालक पवहारी मिश्र अर्थात Khaki Baba जो आगे बढ़ने वाले हैं, उनको समझते देर नहीं लगी कि जिस चीज़ की उन्हें खोज है उसकी प्राप्ति के लिए इस प्रकार नियम निष्ठा होने के साथ ही अपने को भावमय बनाना होगा और कर्म की प्रेरणा, महाराज, जो हनुमान जी की वाणी रूप में वर्तमान थी, वो साकार रूप में दिखाई पड़ने लगी। उन्हें समझने में आ गया कि अब उन्हें क्या करना है, और तब उनको मन में शांति मिली। महात्मा श्री गोमती दास जी से पुनः भेंट होने पर उन्होंने घर लौट जाने की आज्ञा दी। महात्मा गोमती दास जी ने कहा, बेटा तुम घर जाओ। घर पर उनकी माँ बहुत चिंतित थी। अब आप लोग विचार करो भक्तों कि पवहारी मिश्र जो बाद में Khaki Baba बनेंगे, इनके अंदर बचपन से ही कितना वैराग्य था कि सात वर्ष की अवस्था में नंगे पैर, बिना कोई रुपया पैसा लिए, बिना कोई भोजन का सामान लिए, और अकेले, साथ में कोई यात्री भी नहीं, और जहाँ इनका गांव था मैरीटार, वहाँ से चलते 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 अयोध्या जी पहुँच गए थे। और पवहारी बाबा का भी दर्शन मिला, गोमती दास जी संत का दर्शन मिला, बहुत से संतों के चरणों में पहुँचे, संतों का दर्शन करके खूब आनंद मिला। लेकिन गोमती दास जी महाराज से जब दोबारा भेंट हुई तो उन्होंने कहा, बेटा घर चले जाओ तुम, तुम्हारी माँ बहुत रो रही है, घर वापस जाओ, फिर भगवान अपने आप तुम्हारे लिए कुछ न कुछ करेंगे, आगे तुमको मार्ग मिलेगा, चिंता मत करो। यद्यपि इनको घर जाने की इच्छा बिल्कुल नहीं थी, लेकिन संत आज्ञा को टालना भी अच्छा नहीं लग रहा था इन्होंने, क्योंकि संत की अवज्ञा बहुत बड़ा पाप होता है। इसलिए महात्मा गोमती दास जी ने जो घर इनको भेज रहे थे उनकी आज्ञा को स्वीकार करना पड़ा और घर भेजने की सारी व्यवस्था स्वयं उन्होंने कर दी। और महाराज इस कर्म का संकल्प लिए कि अब घर महाराज जी की आज्ञा से जाना ही पड़ेगा, न जाना इनकी आज्ञा का उल्लंघन हो जाएगा, वो पाप होगा, इसलिए पाप नहीं करना है, घर जाना है। और बालक पवहारी मिश्र अर्थात बचपन के Khaki Baba ज्यों ही गांव के निकट पहुंचे, लोगों में शोर मच गया कि हनुमान जी लौट आए हैं, क्योंकि अब उनको हनुमान जी भी कहने लग गए थे लोग।
और बच्चों ने घर घर में ये खबर पहुंचा दी। आंसुओं में डूबी माँ को ये शुभ समाचार मिला तो अपनी सुध बुध खो करके वो उसी दिशा की ओर दौड़ पड़ी मैया, जिस तरफ से उनका बच्चा सात वर्ष का आ रहा था। और सामने से अपने में मस्त भगवान नाम का स्मरण करते हुए चले आ रहे थे बालक पवहारी मिश्र। और माँ की दृष्टि से दृष्टि मिलते ही माँ के आंखों से सावन भादों की झड़ी चालू हो गई, आंसुओं की धारा। उन्होंने अपने लाडले पुत्र को गले से लगा लिया मैया ने, और सर पर हाथ फेरते हुए अंग प्रत्यंग को निहारती हुई अपने प्यारे आंखों के तारे पुत्र को घर ले आई गोद में उठा के। शांत होने पर माँ ने उनसे या उनसे यात्रा की सब बातें पूछी। बेटा तुम अयोध्या चले गए थे ऐसा सुना मैंने। तब उन्होंने अपनी अयोध्या की यात्रा के विषय में पूरी बातें, सारा वृत्तांत माँ को सुनाया। और जब वो वहाँ के अपने अनुभवों के विषय में कहने लगे तो महाराज माता सन्न सी रह गई कि धन्य है ये बच्चा। रह रह करके भर आने वाले उनके नेत्रों से आंसू गिर जाते थे। फिर चिंतित हो गई कि कहीं उनकी आशाओं का एकमात्र दीप, ये जो दीपक है मेरा कुल का, ये घर से विरक्त होकर सन्यासी न हो जाए। कहीं मेरी कोख से फिर किसी ध्रुव या प्रहलाद ने जन्म तो नहीं लिया है। उनकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था। महाराज उधर माँ अपनी चिंताओं में घिरी हुई थी कि बच्चा मेरा सन्यासी तो नहीं हो जाएगा, और इधर माँ की ओर बिना ध्यान दिए श्री अवध यात्रा का विस्तार पूर्वक वर्णन किए जा रहे थे बालक। माँ किंकर्तव्य विमूढ़ हुई, आश्चर्य भरी आंखों से उनको देखती रही और सुनती रही उनकी यात्रा की बातों को। आगे चल के जो बहुत बड़े संत बनने वाले हैं, अभी बचपन में माँ को अपनी अवध यात्रा की बात सुना रहे हैं। मैं इन दोनों भाग्यशाली भक्तों को अर्थात संत को और उनकी माँ को प्रणाम कर रहा हूँ। आगे का चरित्र फिर आपको सुनाऊंगा। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।